Hello dear learner, welcome to our channel, with kids classes. आज की क्लास में dear learner, हम लोग पढ़ेंगे, कि जो Hindi reading की जो स्रीच चल रही थी, उसी को आज की क्लास को continue करते हैं, और आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे, इस से पहले छोटा हूँ जो होता था, उसकी मात्रा से बनने वाले सब्दों को पढ़ा था, तो आज की क्लास में जो बड़ा उ होता था आपका, क्या होता था, बड़ा उ होता था, उस से बनने वाले, उसकी मात्रा का प्रियोग करके, इसकी मात्रा कैसी होती थी, तो आप लोग जानते, ऐसी इसकी मात्रा लगती थी, इसकी मात्रा जो लगती थी, तो जैसे क्या होता था, छोटा उ की मा मात्रा लगेगी तो आप लोग कैसे पढ़ेंगी वू जैसे हम लगाते हैं लिखता हूं एक वर्ड जैसे का लिखा का मैं मैंने बड़े वू की मात्रा लगाई वू अब फिर आपके सामने ला लिख दिया तो आप क्या पढ़ेंगे आप कूल पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे कूल और जैसे हम छोटे उकी इसमें मातरा लगाते जब हम इसमें छोटे उकी मातरा लगाते तो आप इसे क्या पढ़ते कूल क्या कूल और जब कि इसको क्या पढ़ेंगे कूल क्या पढ़ेंगे इसको कूल पढ़ेंगे और जबकि उसको कुल पढ़ेंगे, ठीक है, जैसे आगे लिख रहा हूँ, जैसे लिख रहा हूँ, भा लिखा, फा पे बड़े उकी मातरा लगाया, और ला लिखा, तो ये क्या हो जाएगा, तो अब कहेंगे आप फूल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, फूल हो जाएगा, ज जबकि छोटे उकी मातरा लगाते तो क्या हो जाता फूल हो जाता जैसे छोटे उकी लिखा एफ लिखा एफ पे छोटे उकी मातरा लगाया और ला लिखा तो क्या हो गया फूल हो गया जबकि एफ लगा और उस पे बड़े उकी मातरा और ला लिखा तो ये क्या हो गया फूल हो गया ठीक है अब उसी प्रकार मैं आगे लिख रहा हूं जैसे देखना भा लिख रहा हूं क्या लिख रहा हूं भा लिख रहा हूं भा पर मैंने बड़े उकी मात्रा लगाई और ला लिखा अब आप क्या कहेंगे भूल कहेंगे क्या कहेंगे भूल कहेंगे ठीक है उसी प् अब भापे मैंने बड़ेऊ की मात्रा लिखी लगाई और हमने खा लिखा क्या लिखा खा लिखा तो अब आप इसे कैसे पढ़ेंगे भूख खा तो क्या हो जाएगा भूख क्या हो जाएगा भूख हो जाएगा क्या हो जाएगा भूख हो जाएगा उसी प्रकार हमने अगला लिखा मा लिखा क्या लिखा मा लिखा और मा पे बड़े उकी मात्रा लगाई और ला लिखा अब आप क्या पढ़ेंगे इसको मूल पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे मूल पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे पढ़ो म मूल या मूल पढ़ेंगे उसी प्रकार हमने जैसे चा लिखा चा लिखा चा पे बड़ेओं की मात्रा लगाई ला लिखा तो अब क्या हो जाएगा चूल हो जाएगा क्या हो जाएगा चूल हो जाएगा उसी प्रकार हमने कहा कि अगर हमने मा लिखा और ला लिखा तो अब क्या हो जाएगा मूल हो जाएगा उसी प्रकार जब हमने मूँ पे बड़ा की मात्रा लगा दिया तो अब क्या हो जाएगा? आप कहेंगे मूला, ठीक है? क्या कहेंगे मूला, ठीक है? उसी प्रकार जब हमने मा लिखा? क्या लिखा? मा लिखा? और मा पे बड़े उकी मात्रा लगाए मूँ और ये हमने का अब आप कहेंगे मूख, क्या हो जाएगा, मूख हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, मूख हो जाएगा, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, इसे मूख पढ़ेंगे, उसी प्रकार हमने रा लिखा, क्या लिखा, रा लिखा, रा पे बड़े उकी मात्रा लगाई, और हा लिख ठीक है उसी प्रकार मैंने लिखा रा लिखा रा पर बढ़ेओ की मात्रा लगाई और रा लिखा तो अब बताओ इसे आप क्या पढ़ेंगे आप पढ़ेंगे इसे रू और रूर क्या पढ़ेंगे रूर पढ़ेंगे ठीक है क्या पढ़ेंगे रूर पढ़ेंगे उसी प्रक जाएगा. खूर, खूर, क्या हो जाएगा? खाह पे बडहो की मातरा लगाई, तो इसी उच्छा पर पलेंगे. उसी प्रकार हमने लिखा. चा लिखा चा पे हमने बड़ेओं की मात्रा लगाई और रा लिखा तो अब क्या पढ़ेंगे आप आप पढ़ेंगे चूर क्या पढ़ेंगे चूर ठीक है चूर पढ़ेंगे उसी प्रकार हमने कहा मा लिखे मा पे मैंने बड़ेओं की ये मात्रा लगा दी और रा लगा दिया तो अब इसे आप क्या पढ़ेंगे तो आप कहेंगे मूर क्या पढ़ेंगे मूर ठीक है मूर ठीक है उसी प्रकार हमने कहा अगला वर्ड है भा लिखा भा पे हमने ये बड़े उकी मात्रा लगा दी और La लिख दिया, अब आप इसे क्या पढ़ेंगे, तो भूल, क्या पढ़ेंगे, भूल ठीक है, भूल पढ़ेंगे, उसी परकार हमने कहा, जहा लिखा, क्या लिखा, जहा लिखा, ठीक है, अब ही रेज कर लेताँ, धा लिखा धा पर हमने बड़े हुखी ये मात्रा लगा दी और ये हमने लिख दिया ला तो अब इसे आप क्या पढ़ेंगे पहले जैसे धा ये लिखा ठीक है इसके नीचे ला तो केवल अब इसे क्या पढ़ेंगे जूल क्या पढ़ेंगे जूल जब इस पर बढ़ा के दिं मैंने कहा, जब मैंने कहा जूला हो गया, तो हमने कहा फा पे बढ़ेओ की मात्रा लगाई फूल और वैसे ला, तो क्या होगा, फूल हो गया, जब हमने कहा इस पे भी डिंडा लगा दिये, तो अब क्या पढ़ेंगे अब, इसे पढ़ेंगे फूला, क्या पढ़ेंगे फूल ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला देखो, अब तुम मुझको बताईए, ये क्या लिखा, ये मूल लिखा, क्या लिखा? मूल लिखा, इसी पर मैंने मात्रा लगा दिया, तो मूला, ठीक है, मूला, ठीक है? उसी प्रकार ये बताईए, ये क्या लिखा, चूल, हमने ये लगा दिया, तो चूला, क्या हो गया, चूला, ठीके, उसी प्रकार हमने कहा, चा लिखा, चा लिखा, चा, फिर हा लिखा, उसके नीचे मात्रा लगाई, तो अब क्या हो गया, चूहा, क्या हो गया, चूहा, ठीक उसी प्रकार मैंने कहा भा लिखा, भा के नीचे बड़ेऊ की मात्रा लगाई और ता लिखा, तो अब क्या पढ़ेंगे आप, भूत क्या पढ़ेंगे, भूत ठीके, क्या हो जाएगा, भा पे बड़ेऊ की मात्रा लगी, भू, और ता भूत जैसे मैंने कहा दा लिखा, दा पे बड़ियों की मात्रा लगाई और रा लिखा तो अब इसे क्या पढ़ेंगे, दूर, क्या पढ़ेंगे, दूर जा लिखा, घा पे बड़ियों की मात्रा लगाई और रा लिखा तो अब इसे क्या पढ़ेंगे गूर, क्या पढ़ेंगे घापे बड़ेव की मातरा गूर और गूर क्या हो जाएगा गूर तो dear learner आज की class में हम यहीं तक रखते हैं और फिर आप लोगों को हम next class में जब मिलेंगे तब आप लोगों को और हम तिखाएंगे ठीक है तो आज की class में बस इतना ही मिलता हो next class में तब तक के लिए बाई, take care dear learner